गुट मॉर्निंग फ्रेंड्स मैं हूँ अजय और आप देख रहे हैं लर्न एक्सल हिंदी राज का अमार टॉपिक है डूब्लिकेट्स को रिमूब और उनको हाइलाइट करना तो आएए देखते हैं किस तरीके से करना है यह वाला चीज सबसे पहले आपके सामने डाटा है जो भी डाटा आपने लिया हुआ है उसमें आपको फाइंड करना है कि डूब्लिकेट आपका डाटा कौन-कौन सा है तो होम बटन पे आपके है कंडिशनल फॉर्मैटिंग इसमें है हाइलाइट सेल रूल्स के नीचे है डूब्लिकेट वैल्यूज औ और यह है आपके डूब्लिकेट वैल्यूज जो इसने शो की है वो है इस तरह के से यह है आपके डूब्लिकेट वैल्यूज चाहिए तो आप इनको मैनेवली रिमूव कर सकते है या फिर अपने डाटा को इसी तरीक से रहने दीजिए दूसरा हम फंक्शन यूज करते हैं में रिमूब का यह तो था शो करने का अब है रिमूब करने का तो उसके लिए हमें जाना होगा data में data में है हमाया यहां पर रिमूब डुब्लिक इस पर मैं किलिक करूगा कि और यह box खुलेगा यहां पर कि इस box में आपको यह ध्यान देना है कि my data data has headers पर हमेशा चेक होना चाहिए और आपके data में headers होने बहुत जरूरी है इसके बाद आपको करना है ओके तो यह दिखा रहा है कि दो duplicate इसको मिले हैं इसने उनको remove किया और बाकी unique values remain तो जो पूरी तरीके से duplicate थे इसने उसको remove कर दिया है बाकी data जो है इसने यहां पर save छोड़ दिया है तो यह था असान सदाजी का remove को highlight और duplicate को remove करने का और भी वीडियो देखने के लिए subscribe कीजिए youtube slash learn excel Hindi have a nice day very very thank you good morning friends मैं हूँ अजय और आप देख रहे हैं learn excel Hindi और आज का जो मेरा topic है वह है data validation और data validation में आपको पहले बता चुका हूँ अपने पिछले वीडियो में और इसमें थोड़ा आज functions जो है थोड़े नए functions में आपको उसमें बताने वाला हूँ तो जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं मैंने यहाँ पर database त्यार किया हुआ है salesman और यहाँ पर कुछ के नाम है प्रोडक्ट के और उनकी यहाँ यहाँ पर quantity हैं और यहाँ पर है total quantity तो जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर salesman का नाम लिखा हुआ है धीरज और मेरे पास में चुनिंदा ही salesman है ने किमेरे कोई और ना मेंटर ना हो पाए तो उसको वैलिडेट करने के लिए मुझे क्या करना होगा आए देखते हैं कि सबसे पहले आप स्कूल स्लेट कर लेज़े जहां से आपको अपनी रेंज स्टार्ट करनी है कि उसके बाद हम जाएंगे डाटा वैलिडेशन में कि यहां पर सेटिंग में क्रेटेरिया हैं उसके नीचे यहां पर है अलाव और इसके अंदर में हमारे ऑप्शन से और यहां पर एक ऑप्शन आता है हमारा लिस्ट का और source में अपकी बार कोई formula हमें नहीं डालना है हमें source हम यहीं पर यह अपनी sheet पर एक list हमारी बनी होती है हम उसको select कर लेते पर अपकी बार में आपको manual डाल के भी बताऊंगा इसमें manually भी आप इसमें field कर सकते हैं list बनाने के लिए तो आएए नाम डाल लेते हैं कि सब्सक्राइब हम धीराजी ले लेते हैं जो डला हुआ है कि अ कि अ कि कि बाद है कि पांच नाम हो गए हैं मुरुक्त छे नाम चाहिए च्छाटा नाम ले लेते हैं इशी का और अब हम मैं इसको ok कर देता हूँ तो आपने देखा इसमें drop down menu बना दिया है इसमें list बना दिया है उन सभी नाम की अमें इन में से कोई भी एक नाम इसमें लेकर डाल सकता हूं अब मैं चाहता हूँ कि यही list इन सभी के अंदर भी आ जाए तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा तो आप इस पूरे को select कर ल और यहां पर इसे भी okay कर देंगे तो आप देखें कि यहां पर आपके सभी sales में वो list जो है include हो गई है यहां से आप कोई भी एक नाम लेके अपनी list को complete कर सकते हैं तो अब बात करते हैं quantity जो यहां पर डली हुई है अब मैं चाहता हूँ कि मेरा कोई भी salesman 200 से उपर quantity ना ले जा पाए मेरे office से जो उसकी entry हो वो 200 से उपर की नहीं होनी चाहिए 200 ही product उसको per day के साब से मैं देना चाहता हूँ और मैं data जो secure रहे और इसके उपर कोई entry ना हो पाए तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा आए देखते हैं सबसे पहले आप पूरी रेंज को आप सेलेट कर लेंगे आप सिंगल भी सेलेट कर सकते हैं पूरी भी सेलेट कर सकते हैं जरूरी नहीं है के बाद data validation अब इसमें function है whole number का whole number है आपका आपको data between लेना है इसमें जैसे कि मैंने बताया 200 से उपर मुझे range नहीं बेजनी है नहीं quantity देनी है उन लोगों को तो मैं रखूँगा minimum 0 और maximum रखूँगा मैं 200 और इसके बाद मैं कर दूँगा और अब मैं चाहता हूँ कि इसमें एक message भी मैं अपने cells में देना चाहता हूँ और एक error message में देना चाहता हूँ by default जो error message आता है excel का वो मुझे नहीं चाहिए मुझे अपना message एक चाहिए तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा यहां मैंने settings पर पंडाटा दाल दाल दिया है और input message में यहां पर दाल दूँगा मैं उसको quantity input message होगा मेरा please enter quantity 0 to 200 और error alert जो होगा मेरा वो होगा title होगा उसका quantity error होगा इसमें this quantity is not exist अब कुछ भी message इसमें आपना दे सकते हैं ज़रूर ही नहीं है जो मैं लिख रहा हूँ आप होई लेंगे आप अपने accordingly आप डाटाबेस के accordingly आप इसमें कुछ भी ले सकते हैं style आपकी जो है आप यहां पर change कर सकते हैं कोई warning आप जान जाते warning मी दे सकते हैं information है error तो information मी दे सकते हैं पर अभी हमारा क्या है stop है मैं उसमें stop करना है तो इस तरीके से मैंने मैंसेज इंपूट कर दिया है अलएड भी डाल दिया है और अपनी setting भी मैंने इसमें डाल दी है अम इसको ok करता हूं अब आप देखेंगे जहां पर भी मैं अपने cells को इसमें select कर रहा हूं कोई service select अगर में यहां पर कर रहा हूं तो उसमे ग मैसेज शोर है जो मैंने वहां पर डाला था quantity please enter quantity 0 200 और अगर हम मैं इसमें दोसों से उपर quantity मैं एंटर करता हूं तो यह क्या यह बताता है देखते हैं जैसे मैं समने 204 डालता हूं तो हो क्या कहता है तो जो error alert मैंने बनाया था वो यहां पेarmee शो이 हो गया है बहुत और यह सीज मेरा यहां पर हो गया तो यहीं कि इस तरीके से आफ डालात कर सकते हैं उस में अपने अनुसार error alert भी डाल सकते हैं अपना message मैसेज भी जाल सकते हैं जिससे की जो आपकी कोई भी एंट्री करता है एक्सल में आपके अलावा या कहीं पर भी उसको यह मैसेज शो हो जाएगा और आर इस तरीके से आ जाएगा तो यह काफी फाइदे मन्द होता है जब इस तरह गराटाबेस हमको बनाने के लिए मिलता है हमारे पास में और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com slash learn excel hindi have a nice day thank you very much friends Good morning friends मैं हूँ अज है और आप देख रहे हैं learn excel hindi और आज का जो हमार टोपिक है वो है sheilds का navigation किस प्रकार किया जाता है तो जैसे कि आप देख रहे हैं आपके माल लिजिए आपकी कोई file है और उसके अंदर में काफी सारी sheets है और आपको उनको navigate किस तरह के से करना है भी आपकना से ऐख भल लींद्ध के लिए हम देखते हैं आज हम क्या कर सकते हैं इस चीज लिए बहुत ही सिंपल इसा फंटा है जो भी आपका ब्लाटा होगा उसके बाद सबसे पहले हर सिट पर जाना तो मुश्किल होता है या याद भी नहीं रहता है कि आगे कौन सी शीट के बार बार आपको स्क्रोल करना पड़ेगा धर से उदर तो इसके लिए आपको क्या करना है simply यहाँ पर आप right click करेंगे और एक्टर तो आपकी यहाँ पर sheets के नाम आ जाएंगे जो भी होगी और more sheets का आप करेंगे option तो यहाँ पर आपकी सारी sheets जो हैं इस तरीके से show हो जाएंगी और जो उनसी भी sheet पर आप जाने चाहते हैं आप उसको just click करेंगे तो directly आप उस वाले sheet पर चले जाएंगे जो उनसी आपने मापे okay की थी दूसरा एक तरीका और है sheets को navigate करने का उनको जानने का माल लीजिए मैं sheet 1 से लेके और 10 तक इनको एक particular color देता हूं जो tap color से आता है red click करके सबको select किया मैंने shift दबा के 10 की 10 sheet को मैं चाहता हूं कि एक data है मे dark blue मैंने color दे दिया है इनका तो यहां पर इसन dark blue color दिखा दिया है अब sheet 11 से लेकर और 20 तक मैं कर देता हूं इसको black और 21 से 25 को देता हूं मैं color लाइट ब्लू तो अब यह भी असान तरीका है आपकी sheets को recognize करने के लिए कि आप इन सबको color दे दिया है अच्छा दूसरा है तरीका एक मान लीजिए आप चाहते हैं कि आपके इस particular sheet और इस वाले sheet के बीच में एक space आए उसके लिए हमें क्या करना होगा आपको करना है insert जो हमसे sheet के आगए आपको चाहिए insert करेंगे वर्क sheet को add करेंगे और यहां पे एक sheet आ गई है जो black color की नहीं है blue color की नहीं है पर इसका नाम आपको क्या देना है इसका नाम आप सिरफ एक space देंगे जिससे कि आपके यहां बीच में की space यहां पर show हो जाएगा जिससे कि आपको इनके बीच में space देगे असानी से आप इनको पैचान सकते हैं दूसरी तरीके से यहां पर भी कर लेते हैं इंसेट करेंगे वर्कशिट इसका भी नाम देदेंगे space ओके यह हो गया क्योंकि दो space यहां पर इसलिए देने पड़े हैं क्योंकि यहां पर एक space का नाम हम आप पर दे चुके हैं अच्छा तो आप आप अच्छी तरीके से मालुम चल रहा है कौन से sheets किस डैटर से विलों करती है पर कौन से किसे विलों करती है अच्या अब देखे लिते हैं यह देखेये जहां पर आपने space दिया है आपने आपने नाम दिया को काली स्पेस आम एपनी से अपने लिए के लिए के लिए इसको इसे से वाले शीट लेत हम उधा हूं यह था चैल को न शीट को के लिए और भी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए यूटूब स्लाइस लर्न अक्सल हिंदी है वे नाइस दे थेंक यू वेरी मुच फ्रेंड्स पर वाचिंग दिस वीडियो गूट मॉर्निंग फ्रेंड्स मैं हूँ अजय है और आप देख रहे हैं लर्न एक्सल हिंदी और आज का जो हमारा सब्जेक्ट है वो है कि रोज को कैसे डिलिट किया जाए जल से जल याने की फास्ट वे टू डिलिट डार रोज तो सबसे पहले जैसे कि आप यहाँ पर सामने देख रहे हैं डाटा लिखा हुआ है एक और मुझे इसमें से रवी नाम को फाइंड करके जितने भी रवी है कितनी भी जग़े रवी है मुझे इसको अटाना है तो कि रवी मुझे पसंद नहीं है तो मैं चाहता हूँ कि रवी के डाटा जहां पर भी है किस भी तरीके का है वो रवी की जितनी भी रोज में डाटा है वो आटोमेटिक डिलिट हो जाए मेरे को मैनवली जाकर रवी को डिलिट ना करना पड़े कि सबसे पहले जहां पर सेल्समेन का कोलम है आपका उसको आप पूरा सलेट कर लेंगे उसके बाद कंट्रॉल effort find के लिए होता है इसको मैं करूंगा find review और find all मैं करूंगा इसके बाद यहाँ पे यह आपने देखा जहां पर भी review है इसने इसको यहाँ पे list दे दिये इसको पूरे को मैंने select किया और select करने के बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पे इसने रवी को हर जड़े select कर लिया है अब मैं क्या करता हूं इस dialogue box को मैं करता हूं बंद और उसके बाद home button पर ही रहने के बाद में जाता हूं मैं delete में तो यहाँ पर है delete sheet rose इसको मैं कर देता हूं delete तु मैंने क्या पाया कि मेरा data था वह वैसा का वैसा ही रहा बस यहां से रवी जो था मेरा दुस्मन जो था वो यहां से हट चुका है ठीक है और डाटा मेरा वैसा का वैसा ही रहा यहां पर सिरफ रवी जो था वो उसकी रोज समित यहां से हट चुका है और काफी असान सा फंडा है उसको यूज कीजिएगा और भी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए यूटूब स्लाइस लर्न एक्सल हिंदी है नाइ और आज का जो हमारा यह सब्जेक्ट है टॉपिक है वो है ब्लैंक सेल्स को कैसे फिल किरते हैं ओटोमेटिकली तो आए देखते हैं जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं मैंने कुछ नाम लिखे हुए है यह का नाम तो मेरे ही है बाकी और मेरे फ्रेंड्स है और इसमें छोड़े हुए है तो इनको हमें कैसे फिल करना है आज़े देखते हैं सबसे पहले आप पूरी इस डैटा की रेंज को सेल्ट कर लेंगे उसके बाद आप जाएंगे फाइंड अन सेलेक्ट उसके बाद गो टू स्पेसल और यहां पे ब्लैंक को हम सेलेक्ट करेंगे और कर कर लेंगे या कोई भी आपको सेलेट करना है वो आप सेलेट कर लेगे जो भी आपको इसमें फिल करना है इसके बाद आपको करना क्या है कंट्रोल प्लस एंटर ध्यान रहे कंट्रोल प्लस एंटर करना है आपको यह मैंने कर दिया तो अब जहां पर भी ब्लैंक सेल था वह हाँ पर मेरा नाम फिल हो चुका है और यह फॉर्मूले के साथ में हैं अब मुझे इसमें खाली वैल्यूज कोपी करनी है तो उसके लिए सिंपल फॉर्मूला होता है हमारा कंट्रोल सी और पेस्ट में जाएंगे तो पेस्ट इसपेशल और वैल्यूज को आपके कर देना है स पंड़ा बहुत ही क्लियर है इसका तो और भी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करते रहिए यूटूब स्लैस्ट लर्न एक्सल हिंदी है वे नाइस डे थैंक यू वेरी मुच फ्रेंट्स गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स मैं मुझे और आप देख रहे हैं लर्न एक्सल हिंदी और आज का जमार टोपिक है बहुत ही अच्छा टोपिक है वो टोपिक है कि दूसरी वर्क्षीट के साथ में आप अपना फिल्टर यूज कैसे कर सकते हैं फिल्टर का यूज करना है इ यह देखते हैं किस तरीके से करना है जैसा कि आप यहां पर सामने देख रहे हैं मैंने कुछ यहां पर सेल्समेन है और उनके डाटा है यहां पर उन्होंने कितनी सेल की है डॉटल यहां पर आया हुगा है उनका और अब मैं चाहता हूं कि टॉप के सेल्समेन कोन है मेरे क्य कि मैं उनको कुछ अवार देना चाहता हूँ तो इसलिए मैंने यहां पर टॉप सेल्समें के अलग शीट बनाई हुई है और यह मेरी ओडर की लिस्ट है अब मैं मुझे क्रेटेरिया फिट करना होगा जो मैं कर देता हूँ ग्रेटर देन 9500 यानि कि जिसने भी इससे अबाव सेल की है वो मेरा टॉप सेल्समें क्या लाएगा तो आए क्या करना इसके लिए टॉप सेल्समें की शीट पर जाएंगे और कहीं पर भी किसी सेल में आप क्लिक किजिए इस तरीके से उसके बाद डेटा पर जाना है आपको और एडवांस पर क्लिक करना है और यहां पर डालोग बॉक्स खुलेगा और यहां यह कहा रहा है कोपी टू अनेदर लोकेशन को हम सेलेट करेंगे लिस्ट रेंज लिष्ट रेंज के लिए बाप इस ओडर वाले शीट पर जाना है और इस पूरे डाटा को आपको गया करन है select कर लेना है उसके बाद है criteria range criteria range भी मेरी order वाली list पर है criteria लेंगे हम इस दोनों को जो हमारा यह हमने criteria यहां पर हमने set किया था उसके बाद बारी आती है copy to अब data आपको चाहिए कहां पर तो मुझे इस वाली sheet पर data चाहिए तो मैं salesman और item को select करूँगा और इसके बाद कर दूँगा मैं okay तो यह आपने देखा कि पूर्णीमा मोहिनी और मोहित तीन मेरे top salesman है और इन्होंने items कौन-कौन से sales की हैं जिससे यह top के salesman बने हैं वो यह हैं क्योंकि इन्होंने जो है 9500 से अबाव sales जो है इस महिने की थी जैसे कि आप देख रहे हैं पूर्णीमा मोहिनी और मोहित पच्चे-पच्चे-जार की इन्होंने sales की है तो यह था हमारा आज का function फिल्टर लगाने का इसी दूसरी वर्कशीट के द्वारा इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए subscribe कीजिए learn Excel Hindi, have a nice day, thank you very much. Good morning friends मैं हूँ आज है और आप देख रहे हैं learn Excel Hindi और आज का जो हमारा topic है वो है line breaks को find and replace करने का जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं मैंने कुछ data यहां पर लिखा हुआ है जिनकी अंदर line breaks है और यह line break data आपको कहीं से भी जब हम copy करते हैं तो sometime हमारे पास में क्या होता है data हमारा line break के तुरू enter हो जाता है तो उसको खतम करने के लिए उसको find करने के लि आता किस तरीके से माल लिजिए आपको कोई नाम यहां पर एड़ करना है इसके बाद आपको इसके नीचे की जस्ट इसी कोलम में एक नाम मोर चाहिए तो आपको करना होगा alt प्लस enter प्रेस करेंगे अपने कीबोर्ड से तो आप जस्ट इसके नीचे आपका शो हो जाएगा इस तरीके से और अब हम देखते हैं कि हमें land breaks कैसे find करनी है और replace करनी है तो find and replace करने के लिए आपको पता है keyboard पे shortcut है control plus h इसके बाद आता find what find हमें करना है लाइन ब्रेक और land break को find करने के लिए हम प्रेस करें control plus j और यहां पर यह ऐसे cursor blink करने लग जाएगा आपको छोटी ची बिंदी उसके बाद replace आप करेंगे space के साथ इसके बाद हम कर देंगे replace all इसमें replace कर दिया है close और आप देखते हैं हमारा हुआ कि नहीं यह देखिए इस में line breaks चो है remove हो चुका है replace हो चुका है और data हमारा इस तरीके से हमें मिल गया है तो इसी तरह के और भी वीडियोस हैं मेरे पास में और आपको उनको देखने के लिए subscribe करना होगा youtube slash learn excel Hindi thank you have a nice day good morning friends मैं हूँ अजय और आप देख रहे हैं learn excel Hindi पर आजकर जो हमारा topic है वो है numbers कई बार हमारे सामने add सही नहीं हो पाते हैं उनमें add करने में गलती हो जाती है या पूई error हमारे सामने show हो जाता है जैसे कि यहाँ पर example के तोर पर देख लेते हैं एक बार मैंने यहाँ पर कुछ numbers लिखे हैं और यह उनका total है इसी तरीके से मैंने यहाँ पर कुछ numbers लिखे हैं पर इनका total zero आ रहा है तो यह zero आ रहा है क्योंकि यह जो numbers हैं यह numbers के format में नहीं है इनका alignment left है और numbers हमें सब होते हैं राइट alignment में और इन सब numbers के आगए apostrophe लगा हुआ है जिस वजए से एक्सल ने इनको numbers ना समझ कर सिरफ text समझा है और इनकी जो total है वो लगा दिया है zero तो इसको fix करने के लिए हमें क्या करना होगा सबसे पहले कोई भी blank cells को आपको करना है copy उसके बाद पूरी data को आपको करना है select उसके बाद आप जाएंगे paste और इसमें जाएंगे paste special में यह operation में आपको करना है add add कर देंगे अब इसने क्या किया है add करने के साथ ही इसने इसको number में convert कर दिया है इन सब को इसको इसको लिमूब कर दिया है और यहां पर इसका total zero आ रहा था वह automatic अपने आप 177 आ चुका है तो यह आप यूज़ कर सकते हैं जब भी कभी आपको इस तरह की problem या आपके number सही तरीके से calculate नहीं हो रहे हैं और add नहीं हो रहे हैं और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए subscribe कीजिए youtube slash learn axl Hindi have a nice day thank you very much Good morning friends मैं हूँ आजए और आप देख रहे हैं learn axl Hindi और आज का जो हमारा topic है वो है cannot shift objects of sheet वाले इस error को fix करने के लिए तो यह होता क्या है मैं आपको बताता हूँ जैसे कि माल लीजिए मैं इस column के आगे column more add करना चाहता हूँ तो मैं insert करूँगा तो मुझे यह error show हो रहा है तो इस problem को fix करने के लिए मुझे क्या करना होगा इसका एक shortcut है वो है control plus six six जो है numeric अप्रेस करेंगे अपने keyboard से और आप try करते हैं इंसेट इसने मुझे column में insert करने दिया है और एक row भी इसने मुझे insert करने दिया है इसमें यह तो धा shortcut तरीका इसका तुम दुबारा से बंद कर देते हैं और इसका एक long cut तरीका भी यह है अपने office वाले button को आप प्रेस करेंगे उसमें इसमें आप पो जाना है और advanced इसके बाद नीचे आएंगे आप अब इस वाले option में यहां पर आएंगे तो देखेंगे यहां पर nothing hide objects अगर आपका यहां पर यह select हो रखा तो आप उसमें insert नहीं कर सकते हैं आपको करना है all okay और अब दुबारा से insert करके देखते हैं तो यह था इसका long term वाला funda वो मैंने बताया था control plus six shortcut वाला funda तो कभी भी आपको इस तरह की problem आ जाए insert करने में तो आप इस तरह के से अपनी problem को solve कर सकते हैं इसी तरह की और भी वीडियो हैं हमारे पास में सब्सक्राइब कीजिए यूटूब स्लैस लर्न एक्सल हिंदी have a nice day थैंक यू वेरी मुंच गुड मॉर्निंग फ्रेंट्स मैं हूँ अजय और आप देख रहे हैं लर्न एक्सल हिंदी और आज का जो हमार टोपिक है वो थोड़ा टिपिकल है थोड़ा लेंदी है वह वहला पर उसको हम काफी असान तरीके से मैं आज आपको बताने कोशिश करता हूं उम्मीद करता ह आप लोगों को समझ में आएगा आप उसे पसंद करेंगे तो आज का जो मेरा सब्जेक्ट है वो है कि किसी भी फॉल्डर के जितने भी फाइल्स होते हैं उनके नाम आप किस तरीके से यहां पर एड़ कर सकते हैं अपनी एक्सल की सीट में जैसे कि मेरा यह फॉल्डर है य यहां पर एक्सल सीट में अपना पेस्ट कर सकता हूं पर यह बहुत ही लंबा प्रोसेस है इसको हम नहीं कर सकते और इसके लिए शोटकट हम अपना ही अपने एक्सल के फॉर्मूलों के दुवारा तो आई देखते हैं किस तरीके से इसे हमें कर रहा है सबसे पहले आपको क करना क्या है अपने जो फॉल्डर के की लोकेशन है वो आपको कॉपी करनी होगी कि किसी भी एक्सल में आप यहां पर कॉपी कर लिजिए इस तरीके से और आपको यह ध्यान देना है कि जब आपका फॉल्डर का नाम और उस की फाइल जहां पर है वो फॉल्डर का नाम एंड हो जाएगा उसके बाद में आपको इस तरीके से यहां पर एस्ट्रिक लगाना है उसके आगे एस्ट्रिक इसलिए है क्योंकि फाइल यहां पर सकते हैं तो आपको इस तरीके से अपने फॉल्डर के डेस्टिनेशन देनी होगी माल लीज़ेशन को आप find नहीं कर पाई आपको नहीं मिल पाई है या आपको नहीं मालूम है किस तरीके से वह ली जाती है तो मैं आपको बताए हुँ सबसे पहले तो आपका जहां पर folder है सबसोर पर address बार में आप उसको copy address text के द्वारा उसकी destination आप copy कर सकते हैं जैसे यहां मैंने copy की हुई है दूसरा है मैंने एक formula यहां पर लिखा हुआ है यह वाला और यह formula आपको मिलेगा इस video के description में महां से आप इसे copy कर सकते हैं यहां से मैंने इसे copy किया यहां से मैं इसको हटाऊंगा यहां जाके मैंने इसको paste कर दिया अभी यह क्या इसमें value का error बता रहा है क्यूंकि अभी तक मैंने यह वाली file को save नहीं किया इसलिए इसने इसको एर्र बता दिया है और आपको इस फाइल को सेव करना होगा अपने उसी फॉल्डर में जहां पर आपकी सारी फाइल्स रखी होईगी है और जिन फाइलों को आप यहां पर नाम की लिस्ट चाहते हैं तो आई यह सको सेव करते हैं सबसे पहले इसका नाम देते हैं टेस्ट वन कोई भी नाम दे सकते हैं जरूरी नहीं है उसके बाद में जुबारा से एफ्टू करेंगे एडिट करने लिए और एंटर करेंगे तो देखा आपने इसने वही एडरस यहां पर डाल दिया है जोन सा मैंने यहां पर लिखा हुआ था है अब बात करते हैं फाइल नेम कैसे हैडर होगी अमारी उसके लिए हमें इसमें नेम रेंज आड़ करनी होगी और नेम रेंच अड़ करने के लिए हम जाएंगे अपने पर new case उपर ribbon से उसके बाद define name में जाएंगे और यहां पर हमारे यह location दिखा रहा है हमें इसको अठाना है और इसको एक नाम देना है जो नाम हम देज़ते हैं file names के नाम से इसके बाद reference जो है इसको हमें अठाना है इसमें हमें डालना है एक formula जो की है files का इसके बाद किससे refer करवाना है इसको किससे refer करवाना है sheet1, c1 से इसके बात कर देंगे इसको हम bracket close और हमारा name range हो गया है हम name manager में जाके इसको check भी कर सकते है यह हमारा name आ रहा है यहां पर अच्छा अब जो है file names को show करने के लिए हमें use करना होगा index का formula यह तो लगाते हैं index का formula अब इसमें array जो है आपका जो भी आपने इसमें name manager में जाके name बनाया है वह हम ले लेंगे file names उसके बाद यह बोल रहा है row column row number row number हम देंगे one क्योंकि हमें अपने folder में से पहली file का name इसमें याड़ करना है तो हम इसमें coma लगा के एक number देंगे इसके बाद मैं कर दूंगा इसको बंद तो यहां पर ही आ गया है file name मेरा auto sum आगे चेक करते हैं यह सही है या नहीं तो मेरा जो folder में सबसे पहला जो file है वह है auto sum की इसने correct दे दिया है इसमें उसके बाद आगर मैं इसी formula को नीचे paste करता हूं और इस one की जागे में अगर two लगा देता हूं तो यह जो second file name है वह यहां पर इस तरीकी से show हो जाएगी अब आप कहेंगे कि बार बार number add करना पड लेगा हमें यह लगा लेते हैं उसको कि इस नंबर को डाली जी आप सिंपली आप रोज का formula इसमें डालेंगे रोज हम लेंगे इसमें अपनी सी से सी वन से ओलन सी वन तक क्योंकि हमें इसी रोग के अकोडिंगली इसमें चाहिए और पहले वाले सी को हमें एफ फॉर के दुआरा इसको कर लेंगे लॉक लास्ट में जाके इस पूरे formula को क्लोस करना होगा हमें अब एंटर हम मैं इसको नीचे तक ड्रैक करूंग तो य अपने आपी रोस के लग अकोडिंगली मुझे शो कर देगा अब आपने यहां पर देखा कि नीचे रेफरेंस का एरर भी आ गया है इसमें वह इसलिए आया है क्योंकि मेरे इस पॉल्डर में टोटल 14 फाइल से हैं और यहां पर इसने 14 फाइल को डिफाइन कर दिया है जब कि इसको नीचे 15 नंबर पर कोई फाइल नहीं मिली तो इसने क्या कर दिया इसको रेफरेंस के नाम से एरर शो कर दिया है तो इस एरर को दूर करने के लिए भी एक हमारे पर फंक्शन है उसको हम लगाते है जो की है इस एर और लास्ट में मुझे देना होगा अगर मुझे क ब्लैंक चाहिए तो मैं इस तरीके से इसको क्लोज कर दूँगा यह मैंने कर दिया इस तरीके से तो नीचे आपने देखा यहां पर यह ब्लैंक हो चुका है तो इस तरीके से आप इसमें अपना वो लगा सकते हैं पॉर्मॉला माननी जीए इसमें एक फाइल में बना लेता हूं ये तो में अक्सल की सिहाँ इसने एक्सटेंसन दिखा दिया आपको जिस तरी की से यहां पर इसने लगाया था तो यहां पर इसने शो कर दिया है अब इस फॉर्मुला आपको मैं की जो बताना चाहूंगा अगर आप चाहते हैं कि आप की सिरफ डॉक्स की फाइल ही सो हो यहां पर तो आप एक्स्ट्रिक को हटा के कि डॉक्स लिखेंगे अगले वीडियो में बात करेंगे अभी इसमें सारी फाइल्स के नाम यहां पे शो हो गए है और मैं आशा करता हूं आपको पसंद आया होगा इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए यूटूब डॉट कॉम श्लैस लार्न एक्सल हिंदी है और नाइस डे थैंक यू वेरी मच्छ फ्रेंड्स हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ आज है और आप देख रहे हैं लर्न एक्सल हिंदी और आज का जो हमारा सब्जेक्ट है वो है मैक्रोस के द्वारा अपनी शीट्स को हाइड और अन हाइड करने का शोटकट तो वैसे तो आप अपनी शीट्स को जो हमारे शीट्स होती हैं पर जैसे कि आप देख रहे हैं डेवलोपर वाले ओप्शन पर आपके मैक्रोस है यहां पर मैंने दो मैक्रोस बना रखे हैं हाइड सेल्समेंशीट और एक हैस शो सेल्समेंशीट तो आपको पर्टिकुलर नाम देना बहुत जरूरी है नहीं तो आप उसको रन नहीं करवा सकत हैं और इसको एडिट में जाके हम देखेंगे इसका तो इसकी यह कोडिंग लिखी हुई है कि विजीबल होगा और हाइड होगा और विजीबल होगा यह दोनों इसमें हमने उपसंस हमारे यहां पर डाले हुए हैं तो आई यह रन करवाते हैं यह सबसे बह turtles कर वाते हैं अधिवारी शीट को जिए अधिन करवाते हैं तो कि भी दूंहाइड हो गई हैनुस के बाद हम करवाते हैं शो ऐस तो यह दोनूच यह रें पेुट से बारबार इसमें प्लिस एच थोटा या बड़ा कोई भी आप इसमें दे सकते है like a candy यह कि कंट्रोल प्लैश अएट से घॉड होगा हॉछ के लिए हम देख लेते हैं क्या हो सकता है शो के लिए एउन का देंगे च्ट्रूल प्लैस डिये आये कर कर देखते ग्याल Including कंट्रोल शिफ्ट प्लस एच से देखी यहां पर हाइड हो गया है और कंट्रोल प्लस शिफ्ट अब ए में प्रेस करता हूं तो यहां पर इसने इनको शो कर दिया है तो यह था एक्सल के अंदर आपको मैक्रोज के दुवारा अपनी शीट को हाइड और अन हाइड करने का फंडा और इसी तरह के और भी बेटर फंडे देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए यूटूब स्लैस लर्न एक्सल हिंदी हैव नाइस देट थैंक यू वेरी मुँच गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स मैं हूँ अजय और आप देख रहे हैं लर्न एक्सल हिंदी राज का माँ टॉपिक है डूब्लिकेट्स को रिमूव और उनको हाइलाइट करना तो आए देखते हैं किस तरीके से करना है यह वाला चीज सबसे पहले आपके सामने डाटा है जो भी डाटा आपने लिया हुआ है उसमें आपको फाइंड करना है कि डूब्लिकेट आपका डाटा कौन-कौन सा है तो होम बटन पे आपके है कंडिशनल फॉर्मैटिंग इसमें है हाइलाइट सेल रूल्स इसके नीचे है डूब्लिकेट यह है आपके डूब्लिकेट वैल्यूज चाहे तो आप इनको मैनवली डिमूब कर सकते हैं या फिर अपने डाटा को इसी तरीके से रहने दीजिए दूसरा हम फंक्शन यूज करते हैं इसमें रिमूब का यह तो था शो करने का अब है रिमूब करने का तो उसके लिए हमे यहां पर रिमूब डूब्लिकेट इस पी मैं किलिक करूँगा और यह बॉक्स खुलेगा है यहां पर इस बॉक्स में आपको यह ध्यान देना है कि माई डाटा है जो हमेसाथ चैक होना चाहिए और आपके डेटा में हैर्डर सोने भी जडरुरी है पूरी तरीके से दूब्लिकेट थे इसने इसको रिमूव कर दिया है बागी डाटा जो है इसने यहाँ पे छोड़ दिया है तो ये था असान से दाजी का रिमूब को हाइलाइट और डूब्लिकेट को रिमूब करने का और भी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए यूटुब स्लैस्ट लर्न एक्सल हिंदी एव नाइस डे वेरी वेरी थेंक यू गोड़ मॉनिंग फ्रेंड्स मैं हुआ जय और आप देख रहे हैं लर्न एक्सल हिंदी और आज का हमारा टॉपिक है कॉलम्स की heading को letter से नंबर से letter में change करने के लिए जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं मेरी columns की जो heading है वो यहां पर numeric आ रही है और इसमें हम अगर formula को जालते हैं तो वो range rc की accordingly इसमें यह पकड़ता है इसमें r1 c1 हमारी पहली row कहलाती है और इसी तरीके से r1 c2 second और ऐसे पुरी series जो है numeric चलती है तो by default जो होता है वो axel में हमारे a से लेके पुरी series होती है a b c d पूरी और इसमें जो है वो numeric है तो इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है अगर कई बार आपको आपको शीट या डेटा आपको रेसीव होता है इस पॉर्मेटिंग में तो आप उसको change भी कर सकते हैं फॉर्मूले इसमें सेम ही है बस लोड़ा rc वगरा इसमें लिखो होता है इसकर करके इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है इसको आप आपको आपके एक्षल ऑप्शन और इसमें आपका है फॉर्मूलाज वर्किंग विद फॉर्मूलाज में आप देखेंगे यहां पर कि यह आर्वन सीवन जो यह चेक हो रहा है इसको आपको करना है अंचेक और ओके तो यह देखिए वापिस आपकी जो बाइट डिफॉल् आ चुकी है तो काफी सिंपल है इसको करना कोलम्स की हैडिंग को चेंज करना नंबर से लेटर में चेंज करने के लिए और आशा करता हम आपको अच्छा लगा होगा इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए यूटूब स्लैस लार्न अक्सल ह अच्छा है और आप देख रहे हैं लर्न एक्सल हिंदी और आज का जो हमारा सब्जेक्ट है वह है डिपेंडेंट ड्रोपडाउन लिस्ट कैसे बनाते हैं उसका क्या यूज हो सकता है उस बारे में हम आज बात करेंगे तो सबसे पहले आप यहां पर देख रहे हैं मैंने और डेलि के कुछ एरिया के नाम यहां पर लिखे हुए है और मैं चाहता हूँ कि एक ड्रोपडाउन मेनु लिस्ट में इनके लिए बनाओं सबसे पहले एश ड्रॉपडाउन मेनु बना लेते हैं जो की बनाते हैं हम डेटा में जाने के बाद डाटा वैलिडेशन और सेटिंग्स में अलाव में आप करेंगे लिस्ट सॉर्स सॉर्स में दूंगा अपनी जैपुर और देली को उसके बाद ओके और यहां पर मेरी ड्रॉपडाउन मैनू बन चुका है जैपुर और देली का अब मैं चाहता हूँ कि जैसे मैं यहां पर देली को सेलेट करूँ और इसी की बराबर में एक ड्रॉपडाउन मैनू और बन जाए जिससे कि देली के जितने भी एरियाज है वो इस लिस्ट में शो होने लगे तो उसके लिए मुझे एक नेम मैनेजर में जाके फंक्शन और ए सेलेक्शन इसमें जाना है डियालोग बॉक्स को लेगा आपको इसमें सिर्फ आपको लेनी है टो प्रो लेफ्ट कोलम आपको नहीं लेना है तो प्रो आपको सेलेट करना है उसके बाद आप करेंगे ओके उसके बाद आपको जाना है नेम मैनेजर में आप यहां पर देख अपके डेली और यहाँ पर यहाँ पर यह दू शो हो रहे हैं बाकी और को इग्णोर करना है आपको इन दोनों को देखना है काली डेलिकी जो लिस्ट है वो आ रहे है यहां पर सी 6 से सी 11 और जैपुर की जो आ रहे है बी 6 से बी 11 इसको मैं close कर दूंगा अब उसके बाद दुबारा से हम data में जाएंगे data validation any value की जगे हम करेंगे list और अब की बार मुझे क्या करना है मुझे इसमे एक formula डालना है जो की है indirect का is equal to indirect bracket open करेंगे और इसको value देनी होगी हमें तो मैं value दे जाता हूँ इसको e5 यह बहां पर log दिखा रहा है donor के साथ इसको आपको करना है unlock तो आपको f4 press करना है तीन बार खली e5 हमें लिखना है इसमें black it कर देंगे बंद इसके बाद ok और अब आपकी जो drop down list menu है dependent value वह यहां पर बन चुकी है इसके यहां पर देली select हो रखा है और इस लिस्ट में आपको देखना है कि आपके डेली के जो area है वो यहां पर show हो रहे है यह देखिए डेली के एरियास जो है वो यहां पे शो हो रहे हैं और अगर मैं इसको अभी चेंज कर देता हूं जैपूर तो यहां पे यह जैपूर के एरियास यहां पे शो करेगा आप इसको कोपी भी कर सकते हैं नीचे के सेल्स में इस तरीके से और आप इसको भी कोपी कर सकते हैं नीच और अब इसको आप यहां पर चेंज करेंगे डेली यहां पर यहां पर यहां पर भी डेली कर देते हैं तो भी यह देली के ही शोग करेगा यहां पर तो यह था हमारा ड्रोपडाउन डिपेंडेंट मेन्यू लिस्ट कैसे बनाते हैं उसके लिए मैंने आपको कुछ फंक्संस बताए अशर करता हूं आपको समझ में आया होगा पसंद आया होगा इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए यूटूब स्लैस लर्न ए एकशल हिंदी आजकर जो हमारा टॉपिक है वो है किसी भी डाटा लिस्ट से टेबल इंसेट करना कि आपके पास नोगे डाटा लिस्ट है और आप उसमें टेवल इसको टेब टेबल फॉर्मेट में आपको चाहते हैं तो वह किस तरी किसे कर सकते हैं मैं आपको आज बताने वाला हो जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं मेरा यहां पर ओर्डर लिस्ट है और इस ओर्डर लिस्ट में इस वाले कॉलम्स में यह वाला कॉलम्स पूरा ब्लैंक है और यह वाली दो पूरी ब्लैंक है तो टेबल ले इंसेट करने से पहले आपको ध्यान देना होगा कि दोनों तरफ से आपका data जो गए यहां पर पूरी तरीके से कोई यहां पर नहीं होना चाहिए हो जैसे कि यहां पर इसके ऊपर में order list है तो मुझे यहां पर blank row insert करनी होगी अब मुझे टेबल insert करना है अपने इस data list के लिए उसके लिए मैं जाओंगा insert में और टेबल आप जैसे मैं टेबल पर क्लिक किया है इसने पूरी रेंज को अपने आप select कर लिया है और इसने इसको एक table format में अपने आप include कर दिया है insert कर दिया है और यहां पर आप देख रहे हैं और भी तरह के तरह तरह के designs यहां पर यह show कर रहा है तो आप इन में से कोई भी एक design अपने इच्छा के अनुसार चूज कर सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगता है जैसे मुझे यह वाल अच्छा लग रहा है तो मैं इसको चूज कर लेता हूं और इसी table में अपने आप ही filters भी लगे होते हैं जो कि आपको अलग से लगाने की इसमें जरूरत नहीं पड़ती है जैसे salesman का filter है आप इसको यहां पर इस तरीकी से यूज कर सकते हैं तो यह काफी easy है table insert करना आप में data list के लिए और काफी सारे designs भी आपको इसमें मिल जाते हैं अलग-अलग colors के तो यह काफी benefit रहता है इस चीज को insert करने के लिए आशा करता हूं आपको अच्छा लगा होगा और भी वीडियो देखने के लिए subscribe कीजिए youtube slash learn excel hindi thank you very much have a nice day friends Hello friends मैं मुझा है और आप देख रहे हैं learn excel hindi और आज का जो मेरा topic है वो है conditional formatting कंडिशन फर्माटिंग होती क्या है से कैसे लगाते हैं और यह किस कम आपके आ सकती है और क्या इसके uses हमारे last data में यह हमारे किसी भी database में किस प्रकार से हो सकता है उस बारे में मैं आपको आपको बताने वाला हूँ सबसे पहले आप यहां पर देख रहे हैं मैंने यहां पर database त्यार किया हुआ है और इसी के ऊपर मैं आपको आज conditional formatting लगा के बताने वाला हूँ सबसे पहले देखते हैं कौन सा हमारा conditional formatting में सबसे पहला जो है हमारा क्या था सबसे पहले हम लेंगे highlight cell rules और इसमें हैं यतने सारे functions हैं यह वाले इन सब functions को मैं आज एक एक कर गया को बताऊंगा सबसे पहले देखते हैं greater than greater than देखने के लिए मुझे कोई database range जो है मुझे select करनी होगी तभी मैं इसको लगा पाऊंगा सबसे पहले मैं अपने rate पर लगा लेता हूँ इसको मैंने select किया और highlight cell rules greater than अब मुझे इस पूरी range में यह पता करना है कि 35 से greater इसमें कौन कौन सी range है है तो जकी 35 यहां पर करता हूँ तो मेरे सामने यहां पर यह इसने इसको highlight कर दिया है highlight है इसने red text है और इसका light red यहां पर आ रहा है हम मैं इसको change करना चाहता हूँ, मैं change करना चाहता हूँ yellow fill with dark yellow text इस तरीके से मैं इसको कर देता हूँ तो इसने दिखा दिया है जो 35 से अब आप थे इसने उसको यहाँ पे show कर दिया है इसी तरीके से दूसरा देखते हैं जो की है less than अब less than यहाँ पे काफी बड़ी amount आ रही है मैं कर देता हूँ less than 1500 ज्यादा आ रही है 2000 से नीचे यहाँ पर देखें आप इतनी रेंज यहाँ पर आ रही है और अब जो है मैं आपको फॉर्मेट करना बता हूँ कस्टम फॉर्मेट से कस्टम फॉर्मेट जो होता है इसमें आप अपने आकोडिंग कटिंग डाल सकते हैं वह जया दिखा रहा था वह थैंड डिफल्ट कलर एक्षर में जो दीफल्ट रही था आप यहाँ पर अपनी चोईस के अबस कटिंग यहाँ पर आप कलर दे सकते हैं जैसे कि मैं ले लेता हूँ यह लाइеч ग्रीन इसको मैं करता हूँ ओके और जो लेस दन थे उनको यहाँ पे इसने शो कर दिया है तीसरे वाले में क्या है यह है बिट्वीन बिट्वीन में देखते हैं कि विट्वीन में देखता हूँ कि 25,000 और 35,000 के बीच कितनी रेंज है 25,000 से तो इसने दिखा रहा है यहां पे 25,000 के मेरे पास में तीन रेंज है जो बिट्वीन है 38,000 मेरा यहां पे नहीं है इसको मैं ओके करूँगा और अब की बार एक और आपको मैं कस्टम फॉर्म पर बताना चाहता हूँ कि आप इसमें fill effect भी कर सकते हैं fill effect में आपको जाएंगे इसके बार two colors जो भी color आपको चाहिए इसमें आप ले सकते हैं vertical, diagonal इमें ले लेता हूँ को ने किया यह ओके तो यह देखा आपने इसने इसको fill effects में भी इस तरीके से इसमें show कर दिया है कि अब बात करते हैं इंसेंटिव की कि इंसेंटिव में हम देखेंगे इक्वल टू कि इक्वल टू कि मैं देखता हूं कि कि मान लिजिए 1875 कितना इक्वल है 1875 जो था वो इतना है आपे इक्वल ये शो कर रहा है इसको भी अपकी बार कुछ और इसमें चेंजिस करके देखते हैं इसमें बोडर भी लगा सकते हैं बोडर कलर को अगर आप देना चाहते हैं आप दे सकते हैं रेड कलर या उट्लाइन हो जाएगी इसकी इस तरीके से अगर आप फंड भी चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप इसमें चेंज कर सकते हैं अन seniors नंबर वगारा भी आप इसमें चेंज कर सकते हैं म Max प्रिन की वाला कळर के आम इसमें द्वे सकते हैं तो आपने देखा इसने equal to वाले को italic कर दिया और यह वाला करव जो मैंने चूज किया था उसके accordingly इसने इसको select कर लिया है अब देखते हमार next क्या है text that contains अब इसमें मैं लगाता हूँ नाम के उपर यह वाली condition में लगाता हूँ अब जैसे कि यहां पर रवी पहले से type कर लिया है इसने रवी सबसे उपर self में लिखा हूँ तो रवी इसने यहां पकड़ लिया है और रवी कंटेंस अगर इसमें लिखा हूआ है पूरी कॉलम में तो यह उसको highlight करेगा और कोई और नाम भी यहां पर देख सकता हूँ पारूल करने पर तीन बार पारूल को select कर रहा है यह पारूल को हम select कर लेते हैं जबार से custom formatting लगा देते हैं इसमें ग्रीन करके दिखाएगा पारूल को इस तरी की जैसने पारूल को highlight कर दिया है conditional formatting पारूल पर इसने apply कर दिया है हम देखते हैं date में क्या फंडा इसमें करता है क्योंकि जो हमारा next topic है वो है date occurring तो date में अब क्या कहता है यह देखते हैं जैसे कि इसने दिखा रखा यहां पर yesterday को इसने क्या कर दिया है highlight कर दिया है देखते हैं नीचे और कौन से option है इसमें today है today की date आ रही है इसमें इसके बाद देखते हैं हम this week this week में इसने in dates को select कर लिया है in the last seven days अगर हम देखें तो इसने in को select कर लिया है और मैं लगाना चाहता हूं last week के दो हैं इसमें और इसको मैं देना चाहता हूं red color, font, bold, border outline, blue, okay तो यह इसने इसको इस तरीके से highlight कर दिया है अच्छा अब मैं लगाना चाहता हूं duplicate वाला जो condition formatting है तो मैंने इस data range पूरी select की इसके बाद मैं गया duplicate values में duplicate values मेरी जितनी भी थी इसने इसको highlight कर दिया है और अब मैं इस पे इंकी predefined value है वो इसको select कर लेता हूं और यह मैं इसको apply करता हूं अब इस तरीके से आप देख रहे हैं मैंने अपनी इस पूरे database में सारी condition formatting जो थी मेरी highlight cell rules वाली वो मैंने सब जगे लगा दी है और आप मैं चाहता हूं जितने भी मैंने formatting इसमें की है वो मैं हटाना चाहता हूं उसके लिए मुझे इस पूरे को select करना है condition formatting में जाओंगा clear rules clear rules में आप जाएंगे तो यहां पे लिखा हुआ है clear rules from selected cells और entire sheet तो entire sheet तो मुझे नहीं करना है मुझे करना selected cells पे मैं clear करूंगा तो आपने देखा जितने भी मैंने यहां पे condition formatting लगाई हुई थी है यहां से सारी remove हो चुकी है तो इस तरीके से आप condition formatting लगा सकते हैं अपने data में और काफी useful वीडियो है आपको जुरूर पसंद आएगा इसी तरह की और भी वीडियो से मेरे उनको आप सब्सक्राइब कीजिए youtube slash learn excel Hindi have a nice day thank you very much हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ अजय है और आप देख रहे हैं learn excel Hindi आज को जो मैं टुटोरियल है वो है conditional formatting में data bars color scales और icon sets के बारे में तो मैं आज आपको इन तीनों functions के बारे में जानकारी दूंगा सबसे पहले मैं कोई भी data अपना select कर लेता हूं कि इसके बाद जाएंगे हम data bars data bars में आप देख रहे हैं जैसे ही मैंने mouse को यहां पर over किया है तो यह कुछ show कर रहा है यहां पर और यह gradient में show कर रहा है यहां पर और मैं select कर लेता हूं blue इसके बाद थोड़ा इसको मैं करूंगा आगे की तरफ में तो आपने देखा कि जितना नंबर ज्यादा है उतना ही color इसमें आगे तक फैला हुआ है और हलका हलका है इसमें white is भी कि इसने gradient की format में color format जो है इसने इसमें choose कि होगा है और जो सबसे lowest value है उसमें इसने सबसे कम color को mention किया है यह आप इस तरीके से भी अपने data को indicate कर सकते है कि कौन सा number बढ़ा है कौन सा हमारा छोटा है और यह बात करते हैं दूसरे function के बारे में जो की है color scale color scale में आप देख रहे हैं यहां पर पूरा cell जो है फिल हो गया है color से जानी कि इसमें solid color का use इसमें color scales में होता है मैं choose कर लेता हूं इसमें से यही ले लेता हूं yellow red color scale अब इसमें आप देखिए सबसे कम value को इसने बिल्कुल light color में लिया है और जो उससे कम है वो थोड़ा उसको dark लिया है और जो थोड़ा उससे जादा है उसको थोड़ा और हलका red कर दिया है सबसे बड़ी range जो है इसमें 3,500 को इसने बिल्कुली green में लिया है और उससे कम जो है 1,2,5,0 वैली वो yellow color में इसने indicate की है तो इस तरीके कि भी आप इसको कर सकते है color scale के दुबारा तीसरा जो हमारा है वो है icon sets, icon sets जो है इसके अंदर में कुछ predefined icons है जो आपको show करवाएंगे कि आपकी data कौन सी बड़ी है कौन सी छोटी है इसे ही मैंने इस पर roll over mouse किया arrows पर तो आपने sheet पर देख रहे होंगे कि जो data हमारा सबसे बड़ी range में है वो green में upper की तरफ है और जो lowest है वो red में down की तरफ है और middle range है वो है yellow में right की तरफ जाता हुआ yellow arrow है उसकी अंदर में और इस तरीके सा आप और भी flag है इसमें traffic signals है यह वाले symbols आप लगा सकते हैं अब देखिए इसमें right का sign दे दिया है screen में जो सबसे बड़ी value है सब छोटी वाली को इसने danger बता दिया है इसमें तो आपको जो भी इसमें आपको अच्छा लगता जो भी आपकी डाटर को suit करता आप उसमें उसको use कर सकते हैं मोबाइल lessons जो मैंने आपको समझाए और मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आया होंगे और आप इनको अपने घर पर अपनी sheet में try कीजिएगा क्योंकि practice के बिना आप इसको नहीं सीख सकते हैं और बाकी इन दो तीन rules के बारे में आपको आने वाले वीडियो के बारे में जरूर बत हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ अजय है और आप देख रहे हैं learn excel हिंदी आज को मैं टूटोरियल है वो है conditional formatting में data bars color scales और icon sets के बारे में तो मैं आज आपको इन तीनों functions के बारे में जानकारी दूंगा सबसे पहले मैं कोई भी data अपना select कर लेता हूँ इसके बाद जाएंगे हम data bars data bars में आप देख रहे हैं जैसे ही मैंने mouse को यहां पर over किया है तो यह कुछ शो कर रहा है यहां पर और यह gradient में शो कर रहा है यहां पर और मैं select कर लेता हूं blue इसके बाद थोड़ा इसको मैं करूंगा आगे की तरफ में तो आपने देखा कि जितना number जादा है उतना ही color इसमें आगे तक फैला हुआ है और हलका हलका इसमें वाइट इस भी कि इसने ग्रेडियंट की format में color format जो है इसने इसमें चूज किया को indicate कर सकते हैं कि कौन सा number बढ़ा है कौन सा हमारा छोटा है आए बात करते हैं दूसरे function के बारे में जो की है color scale color scale में आप देख रहे हैं यहां पर पूरा cell जो है फिल हो गया है color cell यानि कि इसमें solid color का use इसमे color scales में होता है मैं चूज कर लेता हूं इसमें से यही ले लेता हूं yellow red color scale अब इसमें आप देखिए सबसे कम value को इसने बिल्कुल light color में लिया है और जो उससे कम है वो थोड़ा उसको dark लिया है और जो थोड़ा उससे ज़्यादा है उसको थोड़ा और हलका red कर दिया है सबसे बड़ी range जो है इसमें चोटी है जैसे ही मैंने इस पर roll over mouse की आँ एरोस पर तो आपने sheet पर देख रहे होंगे कि जो data हमारा सबसे बड़ी range में है वो green में upper की तरफ है और जो lowest है वो red में down की तरफ है और जो middle range है वो है yellow में right की तरफ जाता हुआ yellow arrow है उसकी अंदर में और इस तरीके साब और भी flag है इसमें traffic signals है यह वाले symbols आप लगा सकते हैं अब देखिए इसमें right का sign दे दिया है green में जो सबसे बड़ी value है सब जोटी वाली को इसने danger बता दिया है इसमें तो आपको जो भी इसमें आपको अच्छा लगता जो भी आपकी data को suit करता आप उसमें उसको use कर सकते हैं इसमें mobile towers पी दे रखे हैं इस तरीके के ratings के लिए यह भी आप ले सकते हैं तो इस तरीके से मैंने आपको कंडिशन फॉर्मेटिंग के तीन वीडियो के दुबारा इन आपको समझाए और मैं आशा करता हूं आपको समाज में आया होंगे आप इनको अपने घर पे अपनी शीट में ट्राइ कीजिएगा क्योंकि प्रैक्टिस के बिना आप इसको नहीं सीख सकते हैं और बाकी इन द और आप देख रहे हैं लर्ण एक्सल हिंदी और आज कर जो मेरा टॉपिक है वह है डेटा वेलिडेशन डेटा वेलिडेशन क्या होता है यह हमारे किस यूज आता है इस बारे में मैं आपको आज बताने वालो तो सबसे पहले सुरू करते हैं जैसे कि आप यहां पे देख रहे हैं कि यहां मैंने सेल्समें उनकी कॉंटक्ट नंबर जिस दिन उने सेल की है उसकी डेट और टोटल सेल कुझा मैंने अपने हैडरस में लिया है और आप मुझे इसी पूरी रेंज में डेटा वेल्डेशन का फॉर्मूला फिट करके आपको बताना है तो सबसे पहले स यह कोई ओर टेक्स इसमें एंटर ना हो भाए तो मुझे इसको इस तरीके से वेलिडेट करना है इस तरीके से मुझे इसको लॉक करना है तो आइए देखते हैं कि इस तरीके से कर सकते हैं कि सबसे पहला को करना क्या है इस पूरी रेंज को आपको करना है सेलेक्ट उसके बाद आपने उपर वाल रिबन पर जाएंगे डेटा में यहां पर है डेटा वैलिडेशन इस पर किलिक करेंगे उसके बाद है settings, settings में आप यहां पाएंगे any value, allow वाले box में नीचे drop down में, सबसे नीचे यहां पर आ रहा है custom, custom यानि कि हमें अपना formula हमें खुदी ही इसमें डालना है, तो formula है इसका is equal to is text bracket open करेंगे उसके बाद आपको range जाननी है इसमें जहां तक आपको range इसमें चाहिए, जैसे कि हमने select किया हुआ है a2 से लेके a15 तक तो हम इसमें a2 a15 को इसमें enter कर देंगे bracket कर देंगे इसमें close, इसके बाद करेंगे ok, आप चेक कर लेते हैं, सबसे पहले डाल के देखते हैं इसमें कोई एक number यह इसको error बताता है या नहीं जैसे ही मैंने इसमें number entry करने ही खुशिच की इसने इसको error दे दिया है, तो cancel करेंगे, हमानी जीसमें कोई नाम डालता हूँ, वालपाइबेट के दुवारा, इसमें अपने नाम साथ इसमें डाल सकते हैं, कोई number इसमें आप enter करने खुशिच करेंगे, तो वो number इसमें नहीं डाल पाएगा, अब इसी तरीके देख लेते हैं, contact number में, इस पूरी देख करेंगे, इसके बाद जाएंगे data validation में, असी तरीके से custom, अब जो formula है, वो है is number का, क्योंकि जो contact number होते हैं, को पता है, numbers में होते हैं, और हम मैं चाहता होगी, सिरफ numbers ही इसमें, numbers के अलावा, numbers के साथ में, या शुरू में, या पीछे में, alphabet आप इसमें एंटर ना कर पाएं, तो वो मुझे इस तरीके से log करना है, सबसे बहले formula है मेरा is number, bracket open, और इसकी range है, B2 से B15, B2, B15, आप इसको drag भी कर सकते हैं, select करके बाद में, मैंने पहले select किया हुआ है, आप इसको पहले भी, यहापर भी जाके आप इसको select कर सकते हैं, इसको मैं करूंगा bracket close, इसके बाद देखते हैं क्या होता है, आप contact numbers, जो हैं, डालके देखते हैं, यह enter हो गया, असानी से, माल लीजिए किसी का number है, और गलती से मेरे says में ए दब गया, keyboard से, तो यह, अगर इसको मैंने validate नहीं किया है, तो यह इसको enter कर देगा, जो कि मेरे database में wrong क्यालाएगा, क्योंकि contact number में number ही होना चाहिए, alphabet नहीं होना चाहिए, तो देखते हैं, अगर ऐसा कभी होता है, तो क्या option आता है, तो यह इस तरह का error आपको देदेगा, अगर आपके numbers के पीछे में कोई alphabet लगा होता है, तो यह काफी useful है, तो इसमें खाली जो है number ही इसमें add होंगे, अब बात करते हैं, sale date की, sale date को मैं चाहता हूँ की, इसमें मेरी sale date जो हो, वो Saturday, Sunday को मेरा off है, और मैं यहाँ पर मेरी जो date है, वो Saturday, Sunday की इसमें ना आए, week days ही मेरे इसमें आए, five day वाले, Monday to Friday ही मेरे date है, वो ही enter हो, इसमें Sunday और Saturday की date इसमें enter ना हो पाए, तो उसके लिए कैसे validate करेंगे, आईए देखते हैं, जाएंगे custom पर, अब जो formula है, वो है मेरा, is equal to end, bracket open करूंगा, तो हमें week day, इसमें बहुत ध्यान से देखना है आपको, तुर टीपिकल है, उसके बाद, जहां से मेरी range स्टार्ट हो रही है, यानि की C2, तो मुझे bracket में C2 लिखना है, उसके बाद, अब मैं इसको not equal to one करूंगा, क्योंकि one जो है, वो indicate करता है Sunday को, क्योंकि पहला दिन जो होता है week का, वो Sunday होता है, तो इसलिए यहां पे not equal to one करूंगा, उसके बाद, दुबारा से week day, और मुझे again C2 को इसमें lock करना होगा, क्योंकि starting से ही मैं नहीं चाहता कि Saturday की date इसमें enter हो, यह है मेरा C2, इसको मैंने कर दिया, अब मैं करूंगा इसको not equal to seven, क्योंकि जो Saturday है, वो हमारा साथवा दिन है week का, इसके बाद हम मैं पूरा bracket close कर दूँगा, और इसको अब हम करेंगे enter, अब मैं देखता हूँ, जैसे कि मानली जी आज की date है 22 और आज है Friday, अकल है Saturday, अगर इसमें कोई Saturday या Sunday की date डालना चाहता है, तो वो इसमें enter हो पाती है, आज है नहीं, आज यह देखते हैं, जैसे ही कल की date 23rd, यह आपने देखा है, जैसे ही मैं यहाँ पर कल की date डाल रहा हूँ, इसने यहाँ पर error दे दिया है, क्योंकि मैंने उसको avoid किया हुआ है, वैलिडेट किया हुआ है, उस date को मैंने, इसी तरीके से में 24 देख लेता हूँ Sunday की date, इसने इसको भी error दे दिया है, अब मेरे पास date बसती है, आज की यह Monday की, तो आज हमाई date है, यह इसमें आसानी से add हो गई है, तो आप इस तरीके से अपनी date भी वैलिडेट इसमें कर सकत है, अब इसके बाद बात करते है, टोटल सेल, टोटल सेल जो है, मैं यह चाहता हूँ, क्याला कि इसे mandatory नहीं होता पर आपको बजाने के लिए बता रहा हूँ मैं कि इसमें मेरी जो values हैं, वो duplicate ना हो, तो उसलिए मुझे क्या करना होगा, आज यह देखते हैं, सबसे पहले पूरी रेंज को आप सेलेट कर लेंगे, उसके बाद में उसी तरीक से आपको जाना है, डाटा वैलिडेशन में, डाटा वैलिडेशन में जाने के बाद कस्तम, कस्तम के बाद आपको फोर्मॉरा लगाना है, count if का, is equal to count if, और मैं डोलर के साहिन के साथ में, वो value को लोग कर करनी है, तो जैसे हमारी जो range है, वो start हो रही है, D2 से, तो मैं यहाँ पर D को लोग करूँगा, D2 और यह मुझे कहां तक करनी है, D15 तक मुझे से लोग करना है, उसके बाद, अब D2 में एक बार और यहाँ पर लूँगा, उसके बाद करूँगा, मैं ब्रैकेट क्लोज, और, greater than is equal to one, यहनि कि जो मैं total sale के इसमें value डालूँगा, वो उससे पड़ी होनी चाहिए, D2 वाली रेंस से, जबी वो duplicate इसमें, शो करेगा, उबली केट को शो, जबी वो नहीं होने देगा, उसके अंदर में, आप करता है इसको, के, अब माली जी हाँ मैं total sale डालता हूँ 1000, और यहाँ पर ही माली जी मैं गलती से डाल दे लगा, 1000 तो यह error बताएगा, मुझे इससे बड़ी range लेनी है, यानि कि D2 की जो range है, उससे मुझे एक extra लेनी है, जो मैंना formula में डाली थी, तो अगर मैं यहाँ पर डालता हूँ 1001, तो यह इसको enter कर देगा, इसको error नहीं बताएगा, तो इस तरीके साब डाटा को validate कर सकते हैं, आपके field कुछ भी हो सकते हैं, डाटा आपका किसी भी तरीके का हो सकता है, तो यह था data validation करने के formula, आशा करतों आपको पसंद आया होगा, इसी तरह के मेरे और भी वीडियो देखने के लिए, subscribe किजिए, YouTube slash learn action Hindi, have a nice day, thank you very much friends, Good morning friends, नहूं आजे, और आप देख रहे हैं, learn Excel Hindi, आज का हमारा topic है, errors को find करना और उनको highlight करना, और यहां उनकी जगह पर कोई special word या कोई narration हमें डालना है, जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं, मेरे पास एक data है, और यहां पर कुछ errors है, जो कि formula के नीचे यहां पर error आ गया है, क्योंकि इसके, साबने यहां blanks हैं कुछ, तो यह इसको error show कर रहा है, तो आप मुझे यह highlight करना है, या मुझे इसकी जगह पर कुछ और लिखना है, तो वो किस तरीके से होगा, अगे देखते हैं, सबसे पहले करना क्या है, इस पूरे data range को आपको select करना है, जहां तक भी आपका data इसमें include है, उसके बाद find and select पे जाएंगे, go to special, formulas पे select करने के बाद, आप इन तीनों को करेंगे, uncheck और error को check रहने करेंगे, उसके बाद okay, कहीं पर भी कोई भी click आपको नहीं करनी है, कोई भी keyboard से कोई button नहीं आपको प्रेस करना है, आपको simply करना क्या है, जब इसने errors आपके आपर show कर दी है, इनको highlight कर दी है, आपको लिखना है या जो भी आप लिखना चाहते हैं इसमें, data available नहीं था, या कोई और reason जो भी आप चाहते हैं वो आप लिखे, इसे मैं लिखता हूँ na, और इसके बाद मैं control एंटर करूँगा, तो इसने क्या किया, जहाँ पर error था, वहाँ पर any कर दिया है, तो यह तो रही narration डालने वाली बात, अब बात कर लेते हैं कि highlight किस पर कर किये जाए, तो फिर से इस पूरे data को आप select करेंगे, और home पर ही है, आपके conditional formatting, और यहाँ पर है new rules, new rule में आपका है format only cells that contain, और यहाँ नीचे है format only cells with errors, अब यहाँ no format set में आपको format करना है कि आपको formatting किस परकार चाहिए, तो यहाँ पर आपके सामने आता है fill, fill में मैं color कर लेता हूँ, यह ले लेता है light purple color है इसमें, तो इसको करूँगा मैं, okay, तो इसने पूरे data range में से सिरफ उनी को color किया है, जहाँ पर आपका error था, तो यह वीडियो था आपका errors को find करना, और errors की जगह पर कोई narration डालना, और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए subscribe कीजिए, youtube slash learn excel hindi, have a nice day, thank you, Good morning friends, मैं हूँ अजय और आप देख रहे हैं learn excel hindi, और आज का जो हमारा subject है, वो है, watermark insert करना, यहनि कि मैं चाहता हूँ, मेरी excel sheet में, एक watermark मेरे को show हो, मेरे database के just उपर या बीच में, मुझे एक watermark चाहिए, watermark किसलिए हम use करते हैं, कि मान लिज़े, आपको कोई file अपने friends को भेजनी, और वो कोई वैसी file है, कि उसके उपर, कोई और चीज आपको insert या उसके उपर ना दिखाई दे, और watermark होने के बाद वो आपकी file जो है, secure हो, और या फिर आपको print out के उपर कोई ऐसी अपनी company का नाम, या अपना नाम, या कुछ भी तरह की image आपको watermark में चाहिए, तो आप उसमें insert कर सकते हैं, तो आइए देखते हैं किस तरीके से होता है, सबसे पहले मैं जाओंगा उपर ribbon में यहां पर है view, view में आप यहां पर देखेंगे normal के बाद है page layout, तो आप इस पर click करेंगे, यहां पर click करने के बाद में आपका header and footer के लिए यहां पर options आ जाएंगे, तो आप इनमें से किसी भी box में अपनी watermark image को आप add कर सकते हैं, यहां से मान लिए बीच वाले पर हम करना चाहते हैं, जैसे ही मैंने इस पर click के यहां पर उपर design का tab भी खुल गया है, और यहां design के tab में है picture और जहां पर आपकी picture होगी आप उसको ले लेंगे, जैसे मैंने यहां पर लिए यह अपनी excellent Hindi की image है मेरी watermark की, अब मैंने यह box में picture insert की थी पर यहां पर खाली इस ने इस name के दुबारे इस code के दुबारे इस picture को show किया है, वो picture है में show कैसे होगी आप कहीं पर भी sheet पर click कीजी अपनी तो इस तरीके से आपको watermark जो है यहां पर show हो जाएगा, यह काफी हलका watermark है और आपकी data भी यहां पर अच्छी तरीके से show हो रहा है, यह आपके बीच ओपीज दिख रहा है अभी क्योंकि मैंने इसको center में लिया था, अगर मैं ऐसी code को cut करके यहां पर paste कर देता हूँ, तो आपके देखते हैं कहाँ पर show होगा, वो दुबारा से add होगा इसमें, आप यह code जैसे formula की तरह इसको cut paste नहीं कर सकते हैं, आपको यह बताना चाहरा था, दुबारा से हमें वहीं पर insert करनी होगी picture अपनी, अब देखे थोड़ा सा यह right alignment की तरफ किसक गया है हमारा, और अब जैसे मैं normal page लिपे जाता हूं तो यहां पर यह मुझे show नहीं हो रहा है, तो आप यह मत समझना की यहां से हमारा watermark हटिया है, वो watermark हमें सिरफ page layout के view में ही होगा, otherwise वो normal view में हमें show नहीं होगा, और हम print preview में उसको check करेंगे तो वो हमें वहां पर भी show होगा, जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं, यहां पर यह show हो रहा है, तो इस तरीके से आप अपनी watermark लगा सकते हैं, अपनी sheets में, अपनी file में यह printout में भी आपको यह watermark show होगा जरून, तो यह था watermark set करना, अपनी sheet के अंदर में आशा करता हूँ, आपको अच्छा लगा होगा, इसी तरह कि और भी वीडियो देखने के लिए subscribe कीजिए, youtube.com slash learn excel Hindi, have a nice day, thank you very much friends, Good morning friends, मैं हूँ अजय और आप देख रहे हैं learn excel Hindi, और आज का जो हमारा topic है, वो है, Excel की यह tables हम insert करते हैं, जो by default हम यहां पर insert में जाके, यहां से table insert करते हैं, उसके अंदर में total की row मैं चाहता हूँ, इसमें नीचे यहां पर add हो जाए, जिससे कि मैं इन सब rows और columns का भी total यहां पर देख सकूँ, तो आइए देखते हैं वो किस तरीके से हम लगा सकते हैं, सबसे पहले आपको insert में जाके table वाले पर ribbon पर ही रहना है और किसी भी cell में आप click करेंगे तो आपको उपर यहां पर design show होगा, इस design के अंदर आपकी header row, banded rows और यह सब जो है इस तरीके से मिलेंगी और इसमें एक option दिया होगा है total row का, इसको हम click करेंगे, check करेंगे इसको, तो यहां पर नीचे हमारा total row एक extra इसमें add हो गई है, अब add हो गई है, इसमें हर cells की नीचे जो मारा लाटा रेंजर उसकी नीचे जो है एक यहां पर drop down list की तरह एक यहां पर create हो गया है, तो आजे देखते हैं उसको क्या function है, जैसे ही मैं इसमें click कर रहा हूं तो मुझे यहां पर कई सारे formulas जो है, यहां पर show हो रहे हैं और more functions भी है, तो जिस भी देखते हैं मैं formula जाता हूं वो मैं इसमें put कर सकता हूं, तो आए देखते हैं जैसे कि यहां पर नाम है salesman के तो इनमें मैं चाहता हूं counting हो कितने हैं, तो इसमें मैं लगा दूँँआ count, मैं पर इसने count करके बता दिया है 20 है total, और इसी तरीके से date में है, date में भी हम लगा सकते हैं अपना, count लगिया है इसमें भी date में, और भी हम लगा के देख सकते है formula इसमें, maximum लगा दिया है इसने, maximum date कौन सी आ रही है हमारी इसमें, यह बता दिया है, minimum बता दिया है, तब से come date कौन सी है हमारी, उसके बाद है याप पर items, items में भी आप कोई साभी formula लगा सकते हैं, count number लगा के देखते हैं भी क्या होता है इसमें, यहां पर count numbers जिसने 0 बता दिया है, क्योंकि इसमें numbers इसके अंदर में है ही नहीं, count लगाए हैं तो जरूर उसको बता देगा, count formula जो है वो काम करता है, टेक्ट में और numbers में दोनों में, अब मैं चाहता हूँ rate का मुझे sum मालूम चले, कितना है total, तो मैं तो sum का लगाऊंगा formula, तो इस तरीके से जो total rate हुआ हमारा सारे 20 items का वो हो गया, 562, और यहां पर यह कितनी amount बनती है पूरी, वो भी हम लगा सकते हैं इस तरीके से, और total कितना बनेगा इसका, वो भी हम लगा सकते हैं इस तरीके से, और यहां पर incentive को भी हम आड़ कर सकते हैं, इस तरीके से मैंने क्या किया, सभी में कोई नों कोई formula फिट करके आपको बत अब अगर मैं माल ली जिए इसके अंदर में को और रो इंसर्ट करता हूं और 21 वे सेल्समें को मैं इसमें एड़ करता हूं और उसकी Employee ID भी एड़ कर लेते हैं चलिए इसके बाद डेट आपको इसी भी ले सकते हैं जो भी डेट आप लेना चाते हैं कि इस फॉर अवाउंट था इसका 50 रुपीज तो इस तरीके से आप इसमें और रोज भी एड़ कर सकते हैं कि यह था हमारा फॉर्मूला आज का टेवल्स में टोटल रोगो एड़ कर रहेंगा इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए यूटूब डॉट कॉम स्लैस्ट लर्न एक्सल हिंदी है और नाइस दे थैंक यू वेरी वेरी मच माइफ्रेंड्स गूट मॉर्निंग फ्रेंड्स मैं हूँ आज आप देख रहे हैं लर्न एक्सल हिंदी और आज मैं आपको बताने वाला हूं absolute reference के जरीए आप किस तरीके से अपने data को आप validate कर सकते हैं यह absolute reference हमारे किस काम आता है और इसे हम कैसे लगाते है वो मैं आज आपको पताने वालू हूँ तो यहां पर आप देख रहे हैं मैंने कुछ items लिखे हैं उनके rate है units है और यहां पर मैंने tax लिया हुआ है जो 5% है तो आप सब को पता है कि हम कोई भी item खरिमने जाते हैं मार्केट में तो हमें tax देना पड़ता है चाहे वह वह है चाहे वह किसी भी प्रकार का उस पर लगा तो आज हम इसी बारें बात करेंगे कि हमें absolute reference हमारा किस तरीके से काम करेंगा तो आगे शुरू करते हैं सबसे पहले total price इसका निकाल लेते हैं इसको निकालने के लिए मैं multiply करूंगा rate और units को इसके बाद इसको मैं इसे तक drag करूंगा उसके बाद बात करते हैं tax की tax जो लगता है हमारा वो लगता है total price पर total price है मेरी इतनी और इसको multiply करूंगा मैं tax के साथ यह मेरा tax है और यह मेरा tax आगया इस पर और मैं इसको निचे तक drag करता हूं तो ड्रैक करने पर यहां पर यह जीरो क्यों आया है यही हमारा absolute reference के बारे में video है तो यहां पर जीरो इसलिए आया है और यहां पर सारी figures अपने आप इसलिए डल गई थी क्यूंकि जब मैं total price यहां पर लिया हूं तो rate के आगे यहां पर units लिखे वी थी जिसकी वज़ए से इसको मिल गया relative unit इसको मिल गई तो इसने उनको नीचे formula तक drag कर दिया और अलग-अलग values यहां पर दे दी जबकि tax में ऐसा नहीं हूँ tax में क्या हुआ है tax में total price तो G6 जो था हमारा वो इसने ले लिया और यहां पर जो हमारा tax है M6 वो इसने यहां पर ले लिया पर जब हम नीचे drag करते हैं इसमें तो हमने पाया कि M7 जो है हमारा column वो है blank तो इस वज़ए से उसने क्या किया है इस वाली value के ब्राबर में कोई value ना होने की वज़ए से इसने यहां पर जीरो ले लिया है तो इसी को हम absolute reference के दोवारा विसको complete करेंगे यह हम किस तरीके से कर सकते हैं आए देखते हैं absolute reference हमारा actually में dollar का sign होता है जिसके दोवारा हम किसी भी value को अपनी को पूरी दर लोग करते हैं और उससे absolute reference हमें मिलता है तो मैं इसमें absolute reference लगाता हूँ dollar के sign के साथ में M के आगे पीछे हमें लगाना होता है यह मैं लगा दिया इसमें और अब मैं drag करूंगा तो यहां पर पूरी values जो है वो show हो जाएंगी इस तरीके से तो यह देखा आपने जैसे ही मैंने यहां पे इसको dollar के sign के साथ लोग किया वैसे ही इसने निच्छे तक टेक्स के साथ में include कर दिया है तो यही कहलाती है absolute reference और अब मैं total week tax को sum कर लूँगा इसका total price और tax दोनों को plus कर लेंगे और नीचे तक ड्रैक कर देंगा तो यह मेरा चार्ट जो है पूरा हो गया है यहां पर डाटाबेस मेरा तो आज आपने सीखा absolute reference हम किस तरीकी से लगाते हैं यह हमारा किस काम आता है आशा करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और भी वीडियो देखने के लिए subscribe कीजिए youtube.com slash learn excel hindi have a nice day friends thank you very much good morning friends मैं हूँ आज है और आप देख रहे हैं learn excel hindi और आज का हमारा टॉपिक है comment box में picture insert करना तो आज देखते हैं किस तरीके से होता है यह जैसे कि यहाँ पर comment box दिख रहा है mouse जब इसके उपर roll over होता है तो यहाँ पर comments show होता है इसके बाद मैं right click करता हूँ और show hide comments करूँगा तो यह मेरा permanent हो गया है यहाँ पर दिख रहा है मुझे उसके बाद mouse को मैं यहाँ पर इस तरीके से लेके जाऊँगा कि मेरे को mouse के आगे यह arrows show हो उसके बाद आप mouse का right click दबाएंगे और format comment open हो जाएगा उसके बाद है colors and lines मे में आप जाएंगे उसके बाद हैं यहाँ पर फिल एफेक्ट इसमें है picture और यहाँ पर आपको picture अपनी ब्राउज करने है कि इसे मैं ले लेता हूँ कि यह हमारा logo है और इसके बाद आपको picture select करने के बाद में यहाँ पर इसको लोग करना है लोग picture aspect ratio को कि लोग करना ना भूलें इसको जरूर चेक करना है इसके बाद okay कर देंगे तो आपने देखा है जो picture थी वह हमारे comment box में एड़ हो चुकी है अब मैं इसको hide कर सकता हूँ तो mouse जब मैं इसके उपर roll over करूंगा तो मेरी पिक्चर है यहाँ पर शो होगी कि इसके बाद हम इसमें अगर हमें इसमें कुछ लिखना है वह भी लिख सकते हैं तो आपने देखा बैक्ग्राउंड में पिक्चर है और आगे जो लिखा हुआ है वह तो मैंने मैसेज यहां पर डाला वह भी शो हो रहा है पिछे पिक्चर भी इसमें शो हो रही है तो यह हमारा काफी यूस्पूल हो जाता है सम टाइम्स आप हमारे को जरूत पर जाती है किसी कमेंट बॉक्स में पिक्चर शो करने के लिए पर इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए यूटूब स्लाइस लर्न एक्सल हिंदी हैव नाइस देख थैंक्यू वेरी मुच गुट मॉर्निंग फ्रेंड्स मैं हूँ अजय और आप देख रहे हैं लर्न एक्सल हिंदी और आज का हमारा टॉपिक है अपने नेम्स को लोवर अपर और प्रोपर केस में आप कैसे इंसर्ट कर सकते हैं जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं मैंने कुछ यहाँ चार पा है कोई मैक्स है और कोई पूरा ही अपर केसीजी तो आया अब देखते हैं लोवर अपर और प्रोपर केस को कैसे इंकलूट करते हैं सबसे पहले लोवर को देख लेते हैं तो इस पास कर दो कर दूबा तो यह सभी नाम को इस ने ब्लोवर में कर दिया है इसी तरीके से अपर कर देख लेख लेते हैं सिमपल सा फॉर्मूला है बहुत है कि फॉर्मॉला नहीं है यह सीई दिखिये इस न प्रोपर सभी को आप कर दिया है सब्सक्राव की पॉर पर प्रॉपर में कर दिया है नहीं कि जो उसका फस्ट वर्ड है वो अमेशा कैपिटल है बाकी सारे स्मॉल में है तो काफी सिंपल सा पॉर्मेट है सिंपल सी टेक्निक है आप इसे अपने घर पे अपनी प्रैक्टिस के लिए अपना शीट प्रैक्ट को जरूर ट्राई और भी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए यूटूब स्लैस लर्न एक्सल हिंदी हैगा नाइस दे थैंक यू वेरी मुअच गुड मॉर्निंग फ्रैंड्स मैं हूँ अजय और आप देख रहे हैं लर्न एक्सल हिंदी और आज का जो हमाँ टॉपिक है वह है लाइन ब्रेक करना है हमें सेल और फॉर्मूले के साथ में तो लाइन ब्रेक के बारे में मैं अपने पिछले वीडियो में बता चुका सबस्क्राइब को और मैं एक बार उसको ए ग्जामपल और देता हूं और किस तरह किसे होता है ले आइन घुन वर्ट मैं DD मैं यहां पे लिखता हूँ लिगते हूँ और मैं से॥ैल यह साहता हूं कि जो मेरा अगला टैक्स्ट वह इसी था प्वह सेल नीचे आजा एसको कर दिया है कि इसको करते है डिलेट और बात करते हैं अपने इस डाटा बेस की Anadira ड्दाबेस की जो कि है आड्रेश एड्रिया स्पेट कोड़ और कंट्री अब मुझे यहां पर इसे कमबाईन करना तो आए देखते किस तरीके से कमबाईन कर सकते हैं जैटा को सबसे पहले B2 और M% हम इसमें डालेंगे उसके बाद C2 M% T2 M% E2 उसके बाद एंटर करेंगे तो यहां पर combine हो गया है पर combine के साथ में इसने कोई space इसमें नहीं दिया है अब हमें इसमें space डालने के लिए हमें इसमें space देने के लिए यहां पर formula में इसको edit करना होगा कुछ और M% हमें इसमें डालने होंगे सबसे पहले यह हो गया हमारा और मैं इसी को copy कर लेता हूं पूरे को और सभी M% के आगे इसको मैं paste कर देता हूं इस तरीके से अब यहां पर हमारे पर इसमें space आगया है एक इस तरीके से और हम इसको दूसी तरीके से भी कर सकते हैं जो कि यह हमारा 4 का formula जो होता है हमारा उसके दुवारा इसको भी लगा के देख लिए हैं वो भी हमारा combine करने का formula ही होता है एक तरे से अब आप इसको हटा लेंगे यहां से और चार अब यहां पर नमबर हमें देना है इसमें टैन टैन नमबर डाल देंगे और अब इस और मुर्मुले को मैं कोपी कर लेता हूँ खली चार को और इन दोनों को मैं करूँगा delet और डालूँगा मैं इसको इस तरही केसे यहां पर मेरा जो तरही केसे आ गया है पर अब दोना क्या करूंगा रैप टैक्स्ट करूंगा लाइन ब्रेक्स के लिए तो इस तरीके से मेरा जो address था वो line break के थुरू यहां पर wrap text करके आ गया है आप इसको नीचे तर ड्रैग भी कर सकते हैं तो यह सारे इतने भी addresses थे में इस तरीके से यहां पर आ चुके हैं तो आप दो दिन तरीके से line break अपनी कर सकते हैं wrap text भी और l plus enter प्रेस करके भी आपना line break कर सकते हैं मैं आशा करता हूँ आपको यह समझ में आया हुगा और इसी तरह की और भी वीडियोस हैं मेरे उनको देखने के लिए subscribe कीजिए youtube.com slash learn excel hindi have a nice day friends thank you very much good morning friends मैं हूँ अजय है और आप देख रहे है learn excel hindi और आज का मारते topic है वो है spell checking का spell checking बहुत जरूरी होती है जब हमारे पास data काफी जादा होता है या उस data में काफी सारी paragraphs या narration होती है तो हम typing करते वक्त या copy करते वक्त spell पर इतना ध्यान नहीं देते हैं तो उसके लिए एक अक्सल में फंक्शन है जिसके दुबारा हम जान सकते हैं कि हमारी spelling सही है या गलत है वो उनको correct करता है तो वह function आपको मिले का keyboard से F7 दबा के F7 आप press किजी अपने keyboard से और जैसे आप F7 करते हैं प्रेस तो आपके चूज कीजिए जैसे कि यहां पर रेटर लिखा हुआ है यहां पर गलत और यहां पर यहां पर यह सई spelling है तो इसको मैं change करूंगा उसके बाद जैसे coming की spelling गल्द था तो यह बता रहा है यह वाली spelling होनी चाहिए coming की नीचे और भी other option है पर सबसे पहले यह वही spelling आपको बताएगा जो बिल्कुल correct होती है इसके बाद मैं इसको change करूंगा आप जैसे year की spelling भी इसने गल्द बताई इसको मैंने सही कर दिया और यह यूटूब तो सही है कि इसके बाद को कुछ और नहीं मिला है तो सब close कर देंगे इसके बाद यह बहुत आता है कि the spelling check जो है आपको complete हो चुका है और data जो spelling गलत थी वह भी सही हो चुकी है तो यह काफि यूसफुल वीडियो है और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube slash learn excel hindi have a nice day thank you very much गूद मॉर्निंग फ्रेंड्स मैं हूं अजे और आप देख रहे हैं learn excel hindi और आज का जो हमारा topic है वो है text को number में convert करने के लिए हमें क्या करना होता है तो जैसे कि आप जानते हैं कि numbers हमेशा right alignment में ही रहते हैं और जो text होता है वो शुरू होता है left से तो जैसे कि यहां पर आप देख रहे हैं यह वारा number हमारा सही है यह और यह दोनों है इसमें एप और फी लगा हुआ है जिसमें इसको convert नहीं किया हुआ है आई यह इसको फिर दुबार देख रहे हैं एक बार हो दुसरे तरीके से कोई वैल्यां डालता हूं मैं इसको चेक कराता हूं कि यह वैल्यू ग्रेटर है इस वैल्यू से तो यह true दिखा दिया एसा कि जो 157 वह 156 से बड़ी है तो यह true दिखा दिया क्योंकि true इसलिए दिखाया है क्योंकि यह numbers format में है text format में नहीं है इसको हम close कर देंगे लोग कर देंगे इसको और नीचे इसको drag करेंगे तो इसने नीचे वाले को false बता दिया है क्योंकि Excel जो है वो हमेशा text को ही बड़ा मानता है किसी भी number से तो यह इसने इसको false बता दिया है यह तरीके से और इसको हम करके देखेंगे अब number में convert करने का एक और नहीं तरीका है वो है मैं यहां पर one लिख लेता हूँ और इसको मैं copy करता हूँ उसके बाद इस पूरे data को मैंने किया select इसके बाद मैं गया paste special और यहां पर operation में है multiply तो यानि कि मैं इस पूरी data को one से multiply करूँगा तो मेरी जो value है वो same आईगी है तो अब आपने देखा कि वो जो अपर स्ट और फी वाला जहां पर मेरा सेल्स था वो हड़ चुका है और इसने इसको numbers में convert कर दिया है तो यह इस तरीके से आपने text को number में convert कर सकते हैं अगर आप कोई भी number text format में लिखा हुआ है तो इसी तरह कि और भी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube slash learn excel hindi have a nice day thank you very much good morning friends मैं हूँ अजय और आप देख रहे हैं learn excel hindi और आज का जो हमारा topic है वो है text to column यनकी हम अपने किसी वी text data को columns में कैसे convert कर सकते हैं जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि कुछ मैंने यहाँ पर local area city pin code और country के नाम एक ही cells में लिखे हैं और मैं चाहता हूँ कि इस चारों चीज मुझे अलग-अलग define इन columns में हो जाए तो उसके लिए मुझे क्या करना है सबसे पहले इस पूरे data को आप select करेंगे उसके बाद data वाले option में जाकर text to columns पर click करेंगे तो आपका यह box खुलेगा उसके बाद आपको select करना है delimited क्योंकि आपके characters में comas और tabs each field है इसके अंदर में हमें हर कोई अलग-अलग चाहिए उसके बाद next और यह हमारे हैं delimiters तो अगर आपके यहाँ पर tab आपने दिया होता तो आप tab पर select कर लेते बन जब कि आप देख रहे हैं यहाँ पर coma है तो आपको सिरफ coma पर यहाँ पर check कर रहा है और यहाँ पर आपका data कहां से शोग करना है अपना तो इसको हम select कर लेते हैं यहाँ से इसके बात करेंगे फिनिस और यह आपसे पूछे गार दियू वान्टो रिप्लेश दा कंटेंट्स ओप डिस डेस्टिनेशन सेल्स तो आपको इसे करना है ओके यह आपने देखा एक तो इसने लोकल एरिया हो था और तो सिटी थी इनकोर्ड और यह कंट्री इसने इन चारों चीजों को अलग-अलग कोलम्स में सेट कर दिया है इसी तरीके से आप अपने किसी भी बड़े से बड़े डाटा को भी आप टेक्स टू कोलम कर सकते हैं और भी वीडियो देखने के लिए संस्क्राइब क है और आप देख रहे हैं लर्न एक्सल हिंदी और आज का हमार टोपिक है वी लुक अप लगाना है हमें दूसरी वर्क बुक से जैनी कि एक वर्क बुक से दूसरी वर्क बुक का डाटे में लेके हमें वी लुक अप अपना यूज करना है तो जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं मैंने यहां पर कुछ mobile phone की quantity लिखी हुई है और दूसरी जगह में दूसरी workbook sheet है mobile phone price list है जहां पर मैंने in phones की cost लिखी हुई है तो अब data use कैसे करना है सबसे पहले हम इनको एक ठंग से view में लगा लेते हैं इससे कि हमारे को काम करने में आसानी हो जाए इसके लिए view मे जाएंगे arrange all और vertical को choose कर लेते हैं यह आपके सामने आपकी phone list price list भी open हो गई है और यहां पर जो हमारी पुरी list है वो भी यहां पर आ चुकी है तो आये लगा लेते हैं cost का formula लगा लेते हैं वी look up के साथ में आप यह भी look up look up value क्या चाहिए मुझे look up value चाहिए मुझे items की cost चाहिए मुझे उसके बाद table array इसके बाद table array है हमारा price list जो हमारी इसको पूरी को choose कर लेंगे उसके बाद गोलम इंडेक्स नंबर क्या है हमारा तो आप यहां पर देखेंगे अपना जो कोश्ट है आपकी वो है तू नंबर यह नहीं कि दो नंबर हमारा कोलम इंडेक्स नंबर हो गया उसके बाद true or false इसमें से आप हमेशा false exact match हम mostly use करते हैं क्योंकि हमें exact match ही चाहिए होता है हम उसके आज पास का data नहीं ले सकते हमें exact match ही चाहिए होता है तो इसको आप use कर लेंगे उसके बाद bracket close करना है तो मैंने bracket close कर दिया है और ये आ गया है मेरा यहां पे Nokia का जो था इसमें cost वो है 5000 इ यह दूसरी workbook खुली हुई है और यह दूसरी खुली है यह इसके अंदर की sheet नहीं है यह अलग file है यह वाली अलग file है इस वीडियो का उद्देश्च है यह है कि हम दूसरी file से भी we look up formula अपना लगा सकते हैं तो यह से मैंने लगा लिया है इसको मैं drag कर लूँगा इसको इ कर देता हूँ इसके बाद इसको मारा काम खतम होगे इसको बंद कर देता हो और अब देखना है यह देखिये जब आप इस post के किसी cell में आप select करेंगे किसी cell को तो आप उपर अपने formula में आपको मिलेगा कि आपने यहां पे mobile phone लिस्ट जो है कहां से लीवी यह आपको यहां learn excel Hindi, have a nice day thank you very much friends